नमस्कार, apka akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं pradeep singh. जैसे हर घोड़ा लंबी रेस का घोड़ा नहीं होता, उसी तरह से हर राजनेता लंबे समय की राजनीति के लिए नहीं बना होता। उसका ए, एक एक टाइम पीरियड होता है, उसके बाद धीरे धीरे उसकी जो राजनीति है उसकी उसका क्षरण शुरू हो जाता है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की राजनीति का भी यही हाल है। जब आए थे तो एक उम्मीद की किरण बनकर आए थे। उनका दावा था, उनके साथियों का दावा था कि हम राजनीतिक विकल्प नहीं बनने आए, हम वैकल्पिक राजनीति करने के लिए आए हैं। और वैकल्पिक राजनीति का तो कोई मॉडल पेश कर नहीं पाए। एक मॉडल जरूर उन्होंने पेश किया, वो है रेवड़ी कल्चर की राजनीति। देश में रेवड़ी कल्चर की राजनीति को इंट्रोड्यूस करने का अगर किसी को श्रेय जाता है तो अरविंद केजरीवाल को जाता है। उनको ये भी श्रेय जाता है कि उन्होंने मजबूर किया कई पार्टियों को कि वो उनकी नकल करें, उनके उनके पद चिन्हों पर चलें और वो भी इस रेवड़ी कल्चर की जो होड़ है उसमें शामिल हो जाएं। ये उनकी उपलब्धि है। इसके बाद अगर आप उपलब्धि के नाम पर पूछेंगे तो कुछ नहीं है। मुफ्त का कल्चर, रेवड़ी कल्चर जो उन्होंने पूरे देश में चलाने की कोशिश की, देश के ज़्यादातर राज्यों ने उससे इनकार कर दिया। वो उत्तर प्रदेश चुनाव लड़ने गए, वो हरियाणा गए, वो गोवा गए, वो उत्तराखंड गए, वो कर्नाटक गए, वो गुजरात गए। सभी जगहों पर लोगों ने उनका उनका जो रेवड़ी कल्चर का मॉडल है उसको रिजेक्ट कर दिया। लेकिन दिल्ली और पंजाब में उनका ये मॉडल चल गया। अब सवाल यह है कि ये मॉडल चल गया या कुछ और वजह से वो आ गए। तो दिल्ली और पंजाब की स्थिति देखें तो दोनों में स्थिति ये पहले शायद मैं आपको बता चुका हूँ कि जो राजनीतिक परिस्थिति है लगभग समान थी। किस अर्थ में? इस अर्थ में कि जो नंबर एक और नंबर दो की पार्टी है, जैसे दिल्ली की बात करें, दिल्ली में नंबर एक की पार्टी congress पार्टी थी, पंद्रह साल से सत्ता में थी। नंबर दो की पार्टी भारतीय जनता पार्टी थी, जो पाँच साल सत्ता में रह चुकी थी उन्नीस सौ तिरानवे से अट्ठानवे तक, नाइन्टी थ्री से नाइन्टी एट तक। वो वो मुख्य विपक्षी दल थी, दो ही पार्टियां थी, बाकी छोटी मोटी पार्टियां थीं जि, जिनका कोई बड़ा प्रभाव नहीं था, एक एमएलए या दो एमएलए की पार्टी। ऐसे में जब congress जो नंबर एक की पार्टी थी, सत्तारूढ़ पार्टी थी, उससे लोगों का मोह भंग हुआ और जब विकल्प के रूप में दूसरे नंबर की पार्टी की ओर देखा तो उनको उस पर भी भरोसा नहीं हुआ। यानी नंबर एक की पार्टी डिस्क्रेडिट हो गई और नंबर दो की पार्टी लोगों की नज़र में विश्वसनीय नहीं लगी। तो दोनों को रिजेक्ट कर देंगे तो तीसरा कहाँ से आएगा? अरविंद केजरीवाल आ गए और दिल्ली के लोगों ने उनको सत्ता सौंप दी।
दूसरा, पंजाब। पंजाब में भी यही हुआ। नंबर एक की पार्टी congress पार्टी जो सत्ता में थी और नंबर दो की पार्टी अकाली दल विपक्ष में थी। सत्तारूढ़ दल congress पार्टी की अंदरूनी लड़ाई और उस उसके उसकी सरकार का भ्रष्टाचार, ये सब उसको ले डूबे। कुछ कसर अगर बाकी थी तो पार्टी के हाईकमान ने पूरी कर दी, जिस तरह से अपमानित करके कैप्टन अमरिंदर सिंह को हटाया और जिस तरह की सरकार बनी। अकाली दल 10 साल के की सत्ता के बाद इतना ज़्यादा डिस्क्रेडिट हो चुकी है पंजाब में कि उसको कोई हाथ लगाने को तैयार नहीं है। तो अकाली दल के रिवाइवल की कोई संभावना नहीं और congress पार्टी नीचे चली गई। तो तीसरा विकल्प क्या था? चौदह से कोशिश कर रही, दो हज़ार चौदह, टू थाउजेंड फोर्टीन से आम आदमी पार्टी कोशिश कर रही थी। लोगों ने कहा कि भाई इसी को दे दो, तो वह सत्ता में आ गए। ये परिस्थिति और किसी राज्य में नहीं थी, इसलिए arvindkejriwal की आम आदमी पार्टी और किसी राज्य में सफल नहीं हो पाई और आगे भी उसके होने की कोई उम्मीद दिख नहीं रही, क्योंकि जो जो नयापन था आम आदमी पार्टी का वो खत्म हो चुका है। दिल्ली में धीरे-धीरे लोगों का मोह भंग हो रहा है, पूरी तरह से हो गया ये नहीं कह रहा हूँ। पंजाब में समस्या लोगों से पहले arvindkejriwal के लिए मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान बनेंगे। उन्होंने जिस तरह से सरकार चलाने की कोशिश वो कर रहे हैं, जिस तरह से दिल्ली से भेजे गए राघव चड्ढा को उन्होंने एक तरह से अपने सरकारी सिस्टम से बाहर कर दिया, ये आने वाले दिनों के संकेत है कि भगवंत सिंह मान को लगने लगा है कि वो दिल्ली से बड़े राज्य के मुख्यमंत्री हैं और महत्वपूर्ण राज्य के मुख्यमंत्री हैं। उनकी हैसियत जो है वो arvindkejriwal से बड़ी है। उनके पास स्टेट प्लेन है जो arvindkejriwal के पास नहीं है। arvindkejriwal को कहीं भी जाने के लिए उसकी ज़रूरत पड़ती है। ये ये छोटी-मोटी बातें हैं, लेकिन उसके अलावा भी राजनीतिक दृष्टि से भी, लेकिन भगवंत सिंह मान को पता है कि ये जो मैंडेट था ये arvindkejriwal का लाया हुआ था, उनके नाम पर ये मैंडेट नहीं आया। ये अलग बात है कि अगर उनको मुख्यमंत्री के रूप में पेश नहीं करते arvindkejriwal तो शायद सरकार नहीं बनती। तो ये तो दो राज्यों का जहां है, जहां सत्ता में है आम आदमी पार्टी। अब आप देखिए भारत का राजनीतिक इतिहास पिछले 75 सालों का उठाकर देख लीजिए, आपको एक भी पार्टी अगर ऐसी मिल जाए, एक भी कह रहा हूं, जिसकी दो राज्यों में सरकार हो और लोकसभा में सिर्फ एक सदस्य हो, जो 8 साल से सत्ता में हो, जिसको दो राज्यों में प्रचंड बहुमत मिला हो, उस पर लोग लोकसभा की सीट के लिए भरोसा नहीं कर रहे।
संदेश क्या है? मतदाताओं का बड़ा साफ संदेश है कि arvindkejriwal छोटे चुनाव के लिए यानी विधानसभा के लिए ठीक है, बड़े चुनाव यानी लोकसभा के लिए नहीं। तो राष्ट्रीय राजनीति की उनसे अपेक्षा नहीं करता मतदाता, इसलिए उनको उन, उनकी तरफ देखता भी नहीं। जिस दिल्ली में congress पार्टी का वोट शेयर साढ़े चार परसेंट पर आ गया है, उसी पार्टी को लोकसभा चुनाव में दिल्ली का मतदाता 22% से ज़्यादा वोट देता है, नंबर 2 बनाता है, लेकिन arvindkejriwal को नंबर 3 रखता है। मतलब लड़ाई में भी नहीं आने देता। मतदाता का इससे बड़ा संदेश, इतना, इससे बड़ा साफ संकेत और क्या हो सकता है कि भाई आप लोकसभा के लिए या राष्ट्रीय राजनीति के लिए नहीं बने हैं, उसकी कोशिश मत कीजिए। तो अब सवाल यह है कि arvindkejriwal जो कहते थे सब मिले हुए हैं जी, सबको भ्रष्ट बताते थे, आज जिन पर वो भ्रष्टाचार का आरोप लगाते थे, जिनको जेल भेजवाने की बात करते थे, उन्हीं की गोद में क्यों जाकर बैठ गए? क्यों वो विपक्षी दलों के गठबंधन में जाने के लिए इतने आतुर हैं? क्यों वो पटना गए और क्यों वो बेंगलुरु गए? उनकी, उनकी जो सोच थी, उनकी जो राजनीति थी, उससे तो इन दलों की राजनीति मेल खाती नहीं। तो ऐसा क्या हो गया? arvindkejriwal को ये बात समझ में आ गई है कि राष्ट्रीय राजनीति में उनकी प्रासंगिकता नहीं है। दो-दो राज्यों की सरकार लेकर राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल जाने के बाद भी लोकसभा में उनकी कोई हैसियत, कोई ताकत नहीं है। एक राज्य की पार्टियां उनसे लोकसभा में बहुत बड़ी हैसियत रखती हैं। वो चाहे आप टीएमसी की बात कीजिए या आप बीआरएस की बात कीजिए, वाईआरसीपी की बात कीजिए, बीजेडी की बात कीजिए, एक सिरे से गिनते जाइए पार्टियों का नाम। और ऐसी पार्टियां भी जो शुरू हुई, अगर तुलना की जा सकती है थोड़ी बहुत, तो हालांकि जो है एजीपी एक बड़े आंदोलन से निकल कर आई थी पार्टी, लेकिन उसको राज्य में भी सफलता मिली और, और लोकसभा चुनाव में भी सफलता मिली अपने राज्य में। arvindkejriwal ऐसा नहीं कर पाए। उन, उनको लगता है कि उनसे बड़ा कोई, उनसे ज़्यादा समझदार, उनसे योग्य कोई नेता इस देश में है नहीं। लेकिन देश की जनता, देश का मतदाता ऐसा नहीं मानता। ये उनका दुर्भाग्य है। देश का मतदाता, देश की जनता मानती है कि arvindkejriwal को जहाँ जहाँ उनकी जो हैसियत है, जो उनकी क्षमता है, वो हमने दे दिया है, इससे ज़्यादा के वो हकदार नहीं है। तो इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि उनकी, उनके बारे में जनता की राय क्या है। तो सवाल यह है कि अभी गठबंधन में जाने के लिए इतना बेचैन क्यों है?
अरविंद केजरीवाल को साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि 2024 जो लोकसभा चुनाव है, ये राष्ट्रीय राजनीति की दृष्टि से उनका आखिरी चुनाव हो सकता है। इस, इसके बाद उनके लिए कोई संभावना बचेगी नहीं। लगातार तीन चुनाव में कोई कोई प्रभावशाली प्रदर्शन न करने के बाद उनकी राष्ट्रीय राजनीति की जो महत्वाकांक्षा है वो सदा सर्वदा के लिए समाप्त हो जाएगी। तो राष्ट्रीय राजनीति में प्रासंगिक बने रहने के लिए वो गठबंधन में शामिल होना चाहते हैं और हो रहे हैं। उनको लग रहा है कि अगर गठबंधन में शामिल हो गए और सीटों का तालमेल हो गया, जैसे दिल्ली में, दिल्ली में अगर तीन चार या चार तीन का भी समझौता हो जाता है तो उतनी सीटें मिलने की उनको संभावना बढ़ जाएगी। इसी तरह से पंजाब में अगर सात छः पाँच आठ जो भी जो भी समझौता हो जाए, congress पार्टी के अभी तेरह में से आठ लोकसभा सदस्य हैं तो congress पार्टी नंबर दो बनने को तो तैयार नहीं होगी, लेकिन जो भी समझौता हो जाए, congress भी कोई बहुत अच्छी हालत में नहीं है कि वो जो है टर्म्स को डिक्टेट कर सके। तो दोनों का मजबूरी का गठबंधन है, दोनों अपने को राजनीतिक रूप से प्रासंगिक बनाए रखने के लिए की लड़ाई लड़ रहे हैं। 2024 मैंने एक वीडियो बनाया था, कई पार्टियों का, आठ पार्टियों का नाम लिया था शायद, कि उन, उन, उनके लिए जो है ये आखिरी चुनाव साबित हो सकता है लोकसभा का। देखिए, कोई पार्टी ख़त्म नहीं होती है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आम आदमी पार्टी 2024 के बाद ख़त्म हो जाएगी या, या, या उसका कोई नाम लेवा नहीं रह जाएगा, लेकिन आम आदमी पार्टी का ग्राफ जो ऐसे गया था वो 2024 के बाद धीरे धीरे ऐसे गिरना शुरू, वैसे गिरना शुरू हो गया। दिल्ली में अब वो लोकप्रियता अरविंद केजरीवाल की नहीं है जो पहले 2013, 15, 20 में थी, उससे वो नीचे आए हैं। अब सवाल यह है कि कितना नीचे आए हैं, ये इससे तय होगा कि भारतीय जनता पार्टी कितना ऊपर गई है दिल्ली में। अगर भारतीय जनता पार्टी अपना वोट शेयर, अपना अपना जनाधार बढ़ाने में कामयाब हुई है तो आप मानकर चलिए कि आम आदमी पार्टी के लिए अगला विधानसभा चुनाव बुरी खबर लेकर आएगा। यही स्थिति पंजाब में है। पंजाब में अगला चुनाव यानी 2027 का चुनाव आम आदमी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के बीच में होगा, ऐसा अभी दिखाई दे रहा है। तो क्या उसका असर होगा? क्या एक राष्ट्रीय पार्टी को हटाकर पंजाब में दूसरी राष्ट्रीय पार्टी को पंजाब के लोग चुनेंगे, यानी congress की बजाय भारतीय जनता पार्टी को? ये एक बड़ा सवाल है। अभी भारतीय जनता पार्टी की वहाँ कोई बड़ी हैसियत नहीं है, तो इसलिए ये अंदाज़ा लगाना कि वो अचानक से जो है बहुत बड़ी हो जाएगी अभी कहना मुश्किल है। लेकिन ये सब तय होगा 2024 के लोकसभा चुनाव के नतीजे से। लोकसभा चुनाव का नतीजा ये बताएगा कि कौन सी पार्टियां राजनीतिक रूप से राष्ट्रीय राजनीति में प्रासंगिक रह जाएंगी और कौन हाशिए पर चली जाएगी।
और उसमें हाशिए पर चली जाने वाली पार्टियों की सूची में मुझे लगता है कि आम आदमी पार्टी का नाम सबसे ऊपर है। अरविंद केजरीवाल का डेस्परेशन ये है उन लोगों के साथ जाने का जिनको वो जेल भेजना चाहते थे। ये अलग बात है कि उनको तो जेल नहीं भेज पाए, लेकिन उनके लोग जेल में हैं। तो जहाँ से चले थे और कहाँ पहुँचे, जिनके विरोध में खड़े हुए थे आज उन्हीं के साथ खड़े हैं। ये है अरविंद केजरीवाल की राजनीति का कुल जमा। तो 2024 बहुत से लोगों का, बहुत सी पार्टियों का, नेताओं का राजनीतिक भविष्य तय करेगा। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।